साथियों जल जीवन मिशन का एक और पहलू है जिसकी चर्चा कम ही होती है हमारे यहां आर्सनिक और दूसरे प्रदुशनों काउं से पानी जो कुछ प्रकार के एलिमेंट यूपत होता है यह बहुत बड़ी समस्या है दूसरी पानी के कारण बहुत तरह की बिमारिया लोगों का जीवन तबहा कर देते उसमें भी हड्डियों की बिमारी जीना मुश्किल कर देती है इन बिमारियों को अगर हम रोक पाएं तो अनेक जीवन बचा पाएंगे इसके लिए पानी की टेस्टिंग भी उतनी ही जरूरी है लेकिन अगर वर्षा का पानी बहुत बड़ी मात्रा में बचाएंगे तो बाकी जो ताकत है वो कम हो जाएगे आज हादी के बाद पहली बार पानी की टेस्टिंग को लेकर किसी सरकार द्वारा इतनी गंबीरता से काम किया जा रहा है और मुझे इस बात की भी खुशी है कि पानी की टेस्टिंग के इस अभ्यान में हमारे गाउं में रहने वाली बेहन व बेटियों को जोड़ा जा रहा है कोरोना काल के दोरान ही साड़े चार लाग से जादा महलाओं को वाटर टेस्टिंग की ट्रेनिंग दी जा चुकी है हर गाउं में कम से कम पांच महलाओं को पानी टेश करने के लिए ट्रेन किया गया जा रहा है वाटर गवर्नर्स में हमारी बहनों बेटियों की भूमिका को जितना अधिक प्रुछाइद किया जाएगा उतना ही बहतर नतीजे मिलना ताय है मुझे विश्वात है कि जन भागीदारी से जन सामर्थ से हम देश के जल को बचाएंगे और देश के कल को बचाएंगे हम फिर से एक बार उजवल बनाएंगे मेरा एक बार फिर देश के सभी नवजवानों को सभी माताओं बहनों को सभी बच्चों को, लोकल बॉडिज को, सामाजिक संस्ताओं को, सरकार के विफागों, सभी राज्य सरकारों से आग रहा है कि जल शक्ति अभियान को सफल बनाने के लिए हम सब एक संकल्प लेकर के आगे बढ़ें, आने वाले सो दिन, आने वाले सो दिन, पानी की तैयारी ज हो, जैसे गाउं में बारात होने वाली हो, तो गाउं कैसी तैयरी करता है, महिले भर पहरे से तैयरिया शुरू होता है, बारात आने वाली, ये बारी साने के लिए पूरे गाउं में ऐसी तैयरी होनी चाहिए, बारी साने वाली है, बारी साने वाली है, चलो भाई, पानी ब तो फिर दूर्पयोग करने के आदत भी बन जाती है मेरा आस आगर है पानी बचाना जितना जरूरी है उतना ही पानी विवेक भुद्धी से उपयोग करना भी जरूरी है इसको हमें कभी ने भोलना चाहिए